फ्रेंड्स, मैं Amol Kasar बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज लेके आज आपके साथ जुड़ चुका हूँ। दोस्तों, ये जो लेक्चर मैं बना रहा हूँ, बहुत सारे बच्चों के मुझे मैसेजेस आए, जो सिचुएशन हम देख रहे हैं, राइट, तो आपके बिहाफ पे मैं बहुत सारे पॉइंट रेज करना चाहूँगा और I hope कि ये अप्रोप्रिएट पर्सन तक ये मैसेज पहुंच जाए, स्पेशली varsha_mam जी के पास। दोस्तों, बहुत सारे राइट ट्विटर हैंडल पे बहुत सारे ट्वीट्स चल रहे थे कि और syllabus को रिड्यूस कर दिया जाए, और ये बात हो रही थी कि क्यों ना ऑफलाइन के जगह ऑनलाइन पेपर लिए जाए एंड सो ऑन, बहुत सारी बातें। और वर्षा जी ने बहुत सारी चीजें क्लियर भी कर दी है कि पहली बात तो अब और syllabus रिड्यूस होना पॉसिबल है नहीं। हम कितना भी सर्वे कर ले, कितने भी बात कह दे, लेकिन दोस्तों कि हर किसी की एक लिमिटेशन होती है, राइट, एक एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट होता है। और यस, हम अग्री है कि अब क्योंकि जैसे मैम ने कहा कि इतने बड़े स्टेट में हर जगह पे पेपर पहुंचाना, जो पहुंच चुके हैं, बहुत सारे पेपर बन चुके हैं, तो syllabus रिड्यूस होना तो पॉसिबल है नहीं। लेकिन मेरा सवाल ये है मैम से कि क्या फुल Internal Marks मिल सकते हैं क्या? यस मैम, बहुत सारे बच्चों को जो हम सिचुएशन देख रहे हैं, जितने बच्चे मेरे साथ कनेक्टेड है, अभी हार्डली 30 से 40 दिन एग्जाम को बाकी है और बहुत सारे कॉलेज में अभी भी assignments, अभी भी प्रीलिम्स के पेपर और बहुत सारे काम बच्चों को बर्डन मतलब दिया जा रहा है। और सिचुएशन ये नहीं है, असाइनमेंट देने के बाद कुछ कुछ कॉलेज में वो ऑनलाइन लिख के सेंड करने को कहा जा रहा है और वो चेक भी नहीं हो रहा है। कुछ कुछ कॉलेजेस में जो बच्चे आउट ऑफ स्टेशन है उनको बुलाया जा रहा है, सिर्फ कि फिजिकल फॉर्म में आप कॉपी सबमिट करो, उनके सामने पूछा जाता है तुम्हारा हो गया क्या, और बिना चेक किए बॉक्स में उस असाइनमेंट को रख दिया जाता है। सो मैम, क्या ये कॉलेज की गलती नहीं है? और क्या कॉलेज ने बच्चों के बारे में नहीं सोचना चाहिए? बहुत सारे कोरोना मतलब maharashtra में ऐसे भी बच्चे हैं, पहले तो नेट इशू हमको पता ही है, बहुत सारे बच्चे लास्ट के 2-3 महीने में उनको पढ़ने को मिल रहा है। हो सकता है कि घर की हेल्प उन्हों-, उन्होंने फिनेंशियली कुछ चीज़ें खराब बिगड़ गई थी तो उन्होंने घर वालों को भी मदद की होगी और लास्ट के 2 महीने पढ़ने को मिल रहे हैं और उसमें कॉलेज वाले इस तरह से प्रेशराइज कर रहे हैं। मैं नहीं कहता कि हर कॉलेज ऐसा कर रहा है, लेकिन मेजोरिटी कॉलेजेस में सेम हो रहा है और यहाँ पे इक्वलिटी नहीं है मैम। कुछ कुछ कॉलेज में प्रीलिम्स बच्चों को पेपर दे दिया जा रहा है और 15-20 दिन का टाइम दिया है कि आप घर से ही सॉल्व करके व्हाट्सअप कर देना। वही कुछ कॉलेजेस में वहां पे फिजिकल फॉर्म में बुला के उनसे पेपर दिए जा रहे हैं। तो क्या ये पार्शियलिटी नहीं हो रही है मैम?
We know कि ब-, आ, शायद आपने एक बार स्टेटमेंट भी दिया था ये कॉलेज का इंटरनल मैटर है, बट क्या ये इंटरनल मैटर बहुत सारे बच्चों को मैम तकलीफ दे रहा है और बहुत सारी चुनौतियों के सामने लेके जा रहा है। सो, पहले चीज तो दोस्तों ये कुछ ट्विटर्स के मतलब ये एक ट्वीट हम चला सकते हैं फुल Internal Marks, और बिलीव मी मुझे पता है कि शायद कुछ बच्चे कहे अरे सर, सर के यूट्यूब पे बहुत सारे फॉलोअर हो गए, इंस्टा पे हो गए, टेलीग्राम पे हमारा है। सो दोस्तों मैं खुद इसका ट्वीट नहीं करने वाला, ना तो मैं कहने वाला हूं कि मेरे ट्विटर को आप मेरे ट्वीट को रिट्वीट कीजिए। डेफिनेटली ये ट्वीट आपको ही करना है, मैं भी बाद में कभी तो भी इस पर डेफिनेटली जुड़ूंगा। तो सर क्या ये कोई मुहिम नहीं है, ये सिर्फ हमारी मतलब हमारा कहना है, हमारी मांग है कि ये चीज़ तो हमारे हाथ में है ना मैम कि हम एटलीस्ट Internal Marks दें। I know कि आपने इस कोरोना टाइम में बहुत हेल्प की है सब बच्चों की, राइट, जहां जहां जरूरत थी आप सामने आए, आपने उस वक्त सही डिसीजन लिए। और मैम करीब करीब 10वीं बोर्ड हो, 12वीं बोर्ड हो, 25 से 30 लाख बच्चे आप पे भरोसा रखे बैठे हैं और यही कुछ सालों बाद आप पे भरोसा शायद उनका ऐसे ही कंटिन्यू रहे। मैम I know आपको अगर मैं बता दूं, अगर मैं कॉमर्स फील्ड की भी बात करूं या कोई भी फील्ड की, वो आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस हो, ईच सब्जेक्ट 20 मार्क्स, करीब करीब 120 मार्क की बात है मैम, और 20% हो जाते हैं बच्चों के। सो, अगर कॉलेज ने जैसे ईवीएस, मैम ईवीएस को मतलब लिटरली बच्चों को दो दो तीन तीन रात लिखना पड़ता है, और अब इस टाइम पे और क्या है भाई, बस कंपल्शन है, क्यों पता नहीं, चेक कोई नहीं कर रहा, सो टाइम इसमें ज्यादा जा रहा है। क्या करना है, पीडीएफ सेंड कर रहे हैं, चेक बिल्कुल नहीं हो रहा। मैम क्या इन कॉलेजेस वालों ने पूरा syllabus तो भी पढ़ाया है क्या? Answer is no. हाँ एक्सेप्शनल है, बहुत सारे कॉलेज में भी पढ़ाया होगा, लेकिन जितने बच्चे हमसे कनेक्टेड है वो तो कह रहे हैं कि सर एक तरफ उन्होंने syllabus नहीं सिखाया, प्रीलिम्स में जो क्वेश्चन नहीं आने चाहिए थे जो सिखाया नहीं उधर से भी क्वेश्चन दिए, और एक डर है कि उस पे से हमारे Internal Marks अफेक्ट हो गए। सो मैम ये 20 मार्क्स 20% बहुत ज्यादा मैटर करता है, क्योंकि ये अगर कॉलेज ने रैंडमली किसी को 15, 20, 25, 25 नहीं 15, 20, 18 ऐसे मार्क्स अगर दे दिए, सो कहीं ना कहीं 120 में से वापस बच्चों को 70 और 80 मार्क्स मिले तो 4-5% वही हैम्पर हो रहे हैं। मैम ये रिक्वेस्ट है हमारी कि फुल Internal Marks सबको मिलने चाहिए। सारे कॉलेजेस वालों को अगर आप कुछ गाइडलाइन देते हो, राइट, क्योंकि कॉलेज कितने बच्चों ने अटेंड किए इस पे से अगर Internal Marks दे दिए रहे होगे तो इंटरनेट का इशू था, अब क्यों अटेंड नहीं किए गए वो रीजन किसी के पास नहीं है, या जेन्युइन रीजन है कि नहीं ये कॉलेज वालों को पता नहीं है। प्रीलिम्स ले रहे, कुछ ऑफलाइन ले रहे, कुछ ऑनलाइन ले रहे, तो वहां पे जजमेंट कैसा हो। असाइनमेंट ले रहे, असाइनमेंट का सेम इशू है, कोई ऑनलाइन देने को कह रहे और करने के बाद इवन चेक भी नहीं किया जा रहा है। मैम बहुत सारे मैटर है और आपने हर वक्त हेल्प की है बच्चों की।
बस अगर ये फुल Internal Marks आप दिला दो, अगर आप कॉलेजेस वाले को कह दो कि हम हमेशा तो नहीं मांग रहे, ये सिचुएशन ऐसा है पेंडेमिक का, शायद हम ये तो नहीं चाहते कि हमारा और syllabus रिड्यूस हो जाए, जो नहीं हो सकता। ऑनलाइन पेपर आप कह रहे हो कि शायद पॉसिबल है ही नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर इतना हर जगह पे पहुंचना। सो क्या एक लास्ट उम्मीद, उम्मीद मतलब क्या ये हक नहीं बनता कि फुल Internal Marks मिले? क्योंकि जिस हिसाब से, जिस परिस्थिति में बच्चों ने पढ़ाई की है, सो मुझे लगता है, I think so हम ये डिजर्व करते हैं। और मैम और जितने भी अभी मेरे स्टूडेंट मुझे देख रहे हैं, जितने भी यूट्यूब के टीचर्स हैं, उन्होंने आपके लिए बहुत सारी, अ, बोलते ना कि मुहिमें चलाई, आपकी बात वहाँ तक पहुँचाई, प्लीज़ उन तक भी ये वीडियो पहुँचाए। और फुल Internal Marks, क्या हम ये चीज़ को राइट लोगों के सामने, अप्रोप्रिएट अथॉरिटी के सामने लेके आ सकते हैं क्या? और अगर ये चीज़ होती है तो बहुत ही बड़ा एडवांटेज इसका होगा और डेफिनेटली सब, हर किसी को इसका फ़ायदा होगा। सर क्या ट्वीट करना है ये डिस्क्रिप्शन में आपको दिया जाएगा। Then after आप लोगों को इस ट्विटर में क्या मैसेज लिखना है वो डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। सो प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है आप सबसे, राइट, ज़्यादा से ज़्यादा ये मैसेज जितना, जितने लोगों तक हो सके पहुंचाइए और फिर Internal Marks हमें मिलना चाहिए। ये मुझे लगता है कि ये एक मतलब होता है ना कि इम्पोर्टेंट, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा सारे बच्चों के लिए। सो मैम यही एक मैसेज देना था, बच्चों की और भी सारे प्रॉब्लम्स है, लेकिन अब फिलहाल Internal Marks पे अगर फोकस हो तो बहुत अच्छा होगा। ठीक है, यहीं पे मैं रुकता हूँ। Thank you so much, bye bye, जय हिंद, जय।